नमस्कार किसान भाइयों, अगर आप बैगन की खेती करना चाहते हैं तो बैगन की अच्छी उत्पादन लेने के लिए आपको अच्छी वैरायटी को लगाना ज़रूरी है। किसान भाइयों, अगर आप वैरायटी के चुनाव करते वक्त कोई गलती करते हैं तो आपकी बैगन की जो पैदावार है वो काफ़ी कम हो जाएगी। इसलिए आज की इस वीडियो में बात करेंगे बैगन की बम्पर पैदावार देने वाली 4 हाइब्रिड उन्नत किस्में के बारे में। जो किसान भाइयों जी इन वैरायटी की खेती करके आप अच्छी खासी मुनाफा कमा सकती है। इन वैरायटी का जो बताएंगे उसका उत्पादन काफ़ी ज़्यादा है जो आपको करनी चाहिए। तो चलिए किसान भाइयों वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं ये वैरायटी कौन कौन सी है और किस महीने में लगाई जाती है। तो किसान भाइयों हमने जो वैरायटी रखा है वो बरसात के महीने में लगाई जाती है और ऐसी कुछ वैरायटी है जो किसी भी महीने में आप लगा सकते हैं, किसी भी सीजन में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम चार वैरायटी के बारे में बात करेंगे, जिसमें से चौथी नंबर से शुरू करेंगे और पहली नंबर पे जो वैरायटी है वो सबसे बेहतर उत्पादन देती है, सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली। तो चौथी नंबर पे जो वैरायटी आती है VNR company का 125। ये वैरायटी की बात करें कब से कब आप लगा सकते हैं किसान भाइयों, तो जून के महीने से लेकर अक्टूबर के महीने तक ये VNR 125 variety को आप लगा सकते हैं। अगर हम बात करें ये वैरायटी कितने दिनों में तैयार हो जाती है, तो ये वैरायटी 65 से 70 दिन में बिल्कुल तैयार हो जाती है। किसान भाइयों बात कर लेते हैं इस वैरायटी की लाइन से लाइन की दूरी कितनी रखनी चाहिए। अगर इन वैरायटी की खेती करते हैं तो 5 फीट आपको लाइन से लाइन की दूरी रखनी है। और बात कर लेते हैं बीज दर कितना लगेगा पर एकड़ के हिसाब से, तो 65 से 70 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से बीज दर लगेगा। बात कर लेते हैं पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखनी चाहिए, तो 1 से 1.5 फीट आपको पौधे से पौधे की दूरी रखनी है। और बात कर लेते हैं किसान भाइयों, ये जो वैरायटी है ये अधिकतम समय 65 दिन लेता है, लेकिन ये 55 दिन में बिल्कुल तैयार हो जाता है अगर अच्छी से देखरेख करते हैं तो। बात कर लेते हैं इसकी लंबाई की, तो इसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर होती है। आकार जो होता है इसका बेलनाकार होता है और रंग की बात करें तो गहरा बैगनी होता है, तो डार्क कलर में बैगनी होता है जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। वही हम बात कर लेते हैं तीसरे नंबर पे कौन सी वैरायटी आती है बैगन की। तो किसान भाइयों तीसरे नंबर पर कलश की जयंत वैरायटी आती है, जयंत 860। ये वैरायटी को आप जून के महीने से लेकर अक्टूबर तक लगा सकते हैं, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। बात कर लेंगे लाइन से लाइन की दूरी कितनी होनी चाहिए, तो अगर ये वैरायटी आप लगाते हैं तो लाइन से लाइन की दूरी आपको 4 से 5 फीट रखनी होगी। और पौधे से पौधे की दूरी की अगर हम बात करें तो पौधे से पौधे की दूरी आपको 1 से 1.5 फीट रखनी है। वही बात कर लेते हैं इस वैरायटी की फसल अवधि कितने दिन की है, तो 60 से 67 दिन में ये बिल्कुल हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है। अब हम बात कर लेते हैं इसका रंग कैसा होता है। तो किसान भाई इसका रंग जो है डार्क ग्रीन होता है, गहरा हरा, जो कि दिखने में सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है और मार्केट में डिमांड भी होती है। और आकार की बात करें तो इसका जो आकार होता है मध्यम आकार की होती है। अब हमारे लिस्ट के जो दूसरे नंबर पे आती है वो कौन सी वैरायटी है? तो किसान भाई हमारे लिस्ट के दूसरे नंबर पर सिंगरो 704 वैरायटी आती है। ये वैरायटी हार्वेस्टिंग के लिए 60 से 70 दिन का समय लेती है। बात कर लेते हैं इसका कलर कैसी होती है, तो ये गुलाबी कलर का होता है किसान भाइयों। बात करें कि इसकी जो साइज है ये किस टाइप की होती है, आकार, तो आयताकार आकार होती है इसका। और इसकी बात कर लेते हैं वजन की, तो 100 ग्राम से 120 ग्राम इसकी वजन होती है, जो कि मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकती भी है। अब हम बात कर लेंगे हमारे लिस्ट के जो पहले नंबर पे है सबसे अच्छी उत्पादन देने वाली एवं अच्छी वैरायटी, वो है नंबर 1 पे VNR company का 212। इस वैरायटी को आप जून से अक्टूबर माह तक लगा सकते हैं किसान भाइयों। और बात कर लेते हैं यह आपको बिल्कुल कम समय में तैयार हो जाएगी, 42 से 45 दिन में यह हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगी। और 60 से 70 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से आपको बीज दर लगेगी। इसकी लाइन से लाइन की दूरी 3 से 3.5 फीट की रखनी है और पौधे से पौधे की दूरी आपको 1 से 1.5 फीट रखनी है। कलर जो बात करें तो इसका बैगनी कलर होता है और इसका आकार की बात करें तो आकार इसका आयताकार होता है। तो ये रही बैगन की टॉप 4 वैरायटी। तो वीडियो अच्छा लगा और भी किसान भाइयों तक शेयर करें ताकि किसान भाई अच्छी वैरायटी लगा सके, ताकि उनके जो खेती में खर्च हो वो अच्छी पैदावार के साथ उनका मुनाफा में बदले। तो हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान।